महक बढ़िया थी, स्वाद बढ़िया लगे था। छाछ अच्छी खाद पूस गिरे आज सरकारी खाद चल रहे हैं जिसमें प्रयोजन।
जनता को भी लगता है कि कहीं ना कहीं आने वाले दिनों में जो अन्नकूट होगा उसका जायका फीका हो सकता है। प्रताप जी का रुख करते हैं। प्रताप जी, एक चीज है, पारंपरिक त्योहार है, पारंपरिक जो परंपराएं हैं अन्नकूट की, उनको लेकर अगर बात की जाती, क्या लगता है व्यावसायिकता के कारण भी कहीं ना कहीं हाशिए पर आई ये पारंपरिक फसलें?
इससे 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 बड़ी बात केदार जी यहाँ है, केदार जी, क्योंकि जयपुर जयपुर के अन्नकूट, लक्की अन्नकूट, जयपुर तो पूरी दुनिया में फेमस है अपने लक्की अन्नकूट के लिए। कदम डोंगरी हो चाहे कितने भी बड़े बड़े लाखों की संख्या में जुटते हैं और लाइन की लाइन, ना अमीर ना गरीब, ना ऊंच ना नीच, सारे एक लाइन में लगते हैं। क्या इस बार ऐसा माहौल नजारा नजर आएगा?
नजर आएगा, लेकिन इतना नहीं आएगा जो पूर्व वर्षों में होता आया है।
जी।
कदम डोगरी है, खोले के हनुमान जी है, गलता गेटा मंदिर है, यहाँ लाखों पब्लिक इसमें अन्नकूट प्रसादी में आती है और उसका जो कलेक्शन होता है पर्टिकुलर ऐसे नहीं होता भाई खोले के हनुमान जी वाले कर रहे हैं, सब लोग सहयोग करते हैं और वो अमाउंट का कलेक्शन होता है।
जी। जी। सब लोग सहयोग करते हैं। जी।
अब समस्या सामने आएगी, अमाउंट तो वही मिलेगा, अमाउंट वही मिलेगा, रेटें काफी है, तो क्वांटिटी जो है बटने चले वो सत्तर परसेंट रह जाएगी। तो आम जनता को जो एक करीब एक मान लीजिए अभी पूर्व सालों में लाख आदमी अगर उन्होंने प्रसादी पाई अन्नकूट की, तो इस बार ओनली सत्तर हजार लोग ही पा पाएंगे और तीस हजार आदमी वंचित रहेंगे।
यानी कि लोगों की संख्या, क्या शर्मा जी क्या रास्ता निकालें, क्योंकि ये हमारी परंपरा है लोगों को इकट्ठा करने की, कैसे निकले, क्या कोई वैज्ञानिक रास्ता निकालिए कि जिससे कम से कम अन्नकूट का ये माहौल, हमारी परंपराएं खत्म नहीं हो।
इसमें यह है साहब, कुछ तो वेराइटी जैसी है जो अर्ली मैच्योरिंग वेराइटीज बोलते हैं अपन, जिनको 60 से पैंसठ दिन में पक जाती है, वो थोड़ा किसान अगर यूज में ले तो उससे कुछ ग्रेन उसको मिल सकता है। लेकिन इसमें भी क्या है कि साहब ये जो मानसून का जो सेटअप जो डिस्टर्ब हुआ है उसमें वो वेराइटीज भी काम नहीं कर पाती है, क्योंकि अगस्त में बुआई करने के बाद में अपन अक्टूबर में ये माने कि कुछ न कुछ पैदावार मिल जाएगी, भगवान से ही चल सकता है ये काम तो।
चेंज हो रहा है जी, तो कुल मिलाकर भगवान से ही प्रार्थना करें। ए, क्या केदार जी, क्या लगता नहीं है कि अन्नकूट के फसलों को लेकर तो भगवान पे भरोसा करने को कह रहे हैं, वैज्ञानिक हैं खुद और कह रहे हैं, तो क्या लगता नहीं है कि ऐसा ही अगर चलता रहा तो अन्नकूट की जगह बर्गर और पिज्जा का सामूहिक समारोह करना पड़ेगा, भोज करना पड़ेगा?
अदर
नहीं, अगर सरकार ने अगर कोई इस तरह का सिंचाई व्यवस्था का या कोई नहरों की व्यवस्थाएं नहीं बैठाई तो राजस्थान में फसलों की पोजीशन तो यही बनेगी भविष्य के अंदर की अपने को जो है ये ऑर्डिनरी या अपने जो अपनी चॉइस की चीजें हैं बाहर चीजों को भूल जा खोते जाएंगे।
जी, यानी कि हम अपनी पारंपरिक चीजों को खोते जाएंगे। क्या आपको भी यही लगता है कि यहाँ पानी की जो जिस तरह की सिंचाई की व्यवस्था नहीं बैठ पा रही है उसका एक बहुत बड़ा कारण है?
सर ऐसा है जी, इसमें जो वेस्टर्न जो राजस्थान है जहाँ पानी की बिल्कुल व्यवस्था नहीं है, उसमें तो किसान बोएगा ही बोएगा। बाजरा है, मोठ है, ये उसकी जो दलहन फसल थोड़ी मोटी है, ये तो उसको बोनी बोनी है, ये तो कंपलसरी क्रॉप है उसके। अब वो पैदावार कुछ दे चाहे नहीं दे किसान के, लेकिन वो बुआई तो करता ही। जैसे इस बार भी हमने देखा बीकानेर बाड़मेर का थोड़ा हमने कलेक्शंस किए थे, तो वहाँ किसान ने बुआई कर रखी है, लेकिन सिट्टे नहीं आ रहे थे, उसके कारण यही रहा कि उसकी लेट बुआई थी।
शर्मा जी, एक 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 कारण और आता है, व्यावसायिक फसलें आजकल ज्यादा हावी हो रही है। ग्वार गम की जो बात की जाती है, ग्वार आजकल उसको तरजीह दी जा रही है, कहीं ना कहीं उस कारण भी हाशिए पर चला गया बाजिया बाजरा।
कुछ कुछ एरिया कम हुआ है साहब, इसका कुछ क्षेत्रफल जो है वो इसी साल मान लो आप कम हुआ है थोड़ा सा, जो ग्वार के बहुत बढ़े।
यानी सरकार को बढ़ावा देना चाहिए हमारी इन पारंपरिक फसलों को लेकर।
पारंपरिक फसलों को तो देना ही चाहिए साहब, इसके लिए कुछ न कुछ बीज की।
बिल्कुल, आप क्या सुझाव देना चाहेंगे कृषि वैज्ञानिक के नाते, क्या सुझाव देना चाहेंगे ताकि ये पारंपरिक जो फसलें हैं हमारी, इनका जो है अस्तित्व बना रहे,
इसका जो मेन जो एरिया है सब मेजर एरिया जो सेवेंटी परसेंट एरिया जो वेस्टर्न राजस्थान का है, वहाँ कुछ बीज की उपलब्धता जो है वो सरकार करे किसानों के लिए, तो उससे कुछ हद तक किसान बीज उपलब्ध, हाँ, क्योंकि वहाँ नहीं मिल सकता।
उत्तम किस्म के बीज मुहैया कराए। आप क्या कहेंगे कृषि मंडी के अध्यक्ष के नाते, आपको क्या लगता है कि बाजरा, मूंग, मोठ, चावल, ये तमाम ऐसी फसलें हैं जो अन्नकूट में शामिल की जाती है, इनको बढ़ावा देने के लिए किसान इनको ज्यादा से ज्यादा उगाए, उसके लिए आपका क्या सुझाव रहेगा?
मेरा इसमें कहना ये है जी, जिस तरह मूंग की पैदावार है, मैं मानता हूँ अपनी इंडिया में करीब तीन फसलें आती हैं इसकी वन बाई वन, और बाजरे की एक फसल आती है।
जी।
तो वैज्ञानिक को लेकर के या राज्य सरकार को इस तरह का एक प्रोत्साहन देना चाहिए कि जो पारंपरिक फसलें हैं अपनी, उनका इस तरह का रूप बनाया जाए कि कम से कम पर्टिकुलर वेस्टर्न एरिया है उसमें उस टाइम में हो, और दूसरा जो एरिया है उसमें दूसरे साल में दो बार फसलें हो जाएं तो अपनी पूर्ति परंपरागत आइटम्स की हो सकती है और आम जनता के लिए राहत मिल सकती है।
प्रताप जी, आपको क्या लगता है कैसी ये परंपरा बची रहेगी?
केदार जी ने और शर्मा जी ने कुछ तरीके तो बता ही दिए, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आम लोगों को सोचना जरूरी है। आम लोगों को इसलिए सोचना जरूरी है कि वो अपने दूसरे आलतू फालतू खर्चे कम करके यदि हमारी परंपराओं पर ध्यान दें, कुछ महंगे जरूर हैं, लेकिन ये ऐसी हमारी परंपराएं हैं जो हमारे स्वास्थ्य के साथ साथ हमारे सांस्कृतिक जीवन मूल्यों को भी जोड़ती हैं, हमारे पूर्वजों से हमको जोड़ती हैं। इसलिए इन सांस्कृतिक परंपराओं के बने रहने के लिए यदि हमारी जेब से कुछ ज़्यादा पैसा जाए तो भी इनको मनाना चाहिए। अन्नकूट, लक्की अन्नकूट में इस बार सत्तर हजार नहीं एक लाख लोगों का ही होना चाहिए। और निश्चित तौर पे सब लोग जाएं, सहयोग करें और अन्नकूट इस बार बहुत अच्छी तरह से मनाएं।
बिल्कुल, कहीं ना कहीं जो बात है वो बात है परंपराओं को जिंदा रखने की, इसके लिए प्रयास करने होंगे, साथ ही साथ इन पारंपरिक फसलों को भी बढ़ावा देना होगा। मुद्दा में बस इतना ही। हमारे मेहमानों का हम शुक्रिया अदा करेंगे। चलते चलते आप देखिए क्या कहती है कवि की कलम। नमस्कार।
फसल की दस्तक से किसानों के चेहरे खिल जाते हैं। जो नया अन्न आता है उससे घर भर जाते हैं। सदियों की परंपरा में बसी है नए अन्न की याद। अब तो बस यही डर है न बिगड़े अन्नकूट का स्वाद।